लक्ष्मी जी नमस्कार नमस्कार सर तो आप लक्ष्मी जी अभी गोरगपुर से बोल रहे हैं कि गोरगपुर के द्वगल के गाम से बोल रहे हैं जी मैं वीश्व प्रसीद टेरा कोटा सिल्फ ग्राम औरंगाबाद से बोला हूं जहां कि टेरा कोटा वीश्व पठल पर है अच्छा लख्वी जी आप कैसे हैं और क्या काम करते हैं बताईए मैं बहुत अच्छा हूँ मेरा पूरा परिवार पूरा खंदान टेरा कोटा सिल्फ से जुड़ा है मैंने एक संस्था 2000 में बनाई लच्छमी स्वयम साहता समू जिसमें 12 मेंबर जुड़े हैं और 12 मेंबर क के पूरे परिवार मिला करके 75 लोग इस ब्युषाय से जुड़े हैं जिनका वार्षिक आमदनी लंब सम एक करोड के आसपास है यह समू का की एक एक व्यक्ति का नहीं पूरे पूरे 75 लोगों का हमारे समू में 12 सदस हैं और 12 सदस्टों के परिवार में किसी के 6 हैं किसी के साथ हैं किसी के चारही हैं कुल मिला के 75 लोग इस ब्यवसाय से जुड़े हैं बारा लोग जो में मुख्या है बारा लोग सवा करोर रुप्या कमाते हैं जी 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 मुझे बताया गया है कि आपने बन डिस्टिक बन प्रोड़क ओडी ओपी जी जीला एक उत्पास किमकाल आप बहुत लिया है और आप बहुत जागरित व्यक्ति है समाज को जोड़ करके काम करते हैं तो आप इन्हें जरा अनुभव बताईए जी सर मैं पहले तो धन बात देता हूं माननी मुख मंतरी महोद जो उनका एक अलग पहचान ओडी ओपी वजना है उसके तहट हमारे सारे सिल्पियों को टूल किट पावर की चाक मिट्टी बनाने वाली मसीन ये मुख्त में सब को मिला है जितने भी हमारे हस सिल्पिक इसमें कारेरत हैं सब को दिया गया है और साथ ही साथ ओडी ओपी सहरों में जो प्रदर्शनी लगती है आपके दिल्ली प्रगती मैदान में नोड़ा में लखनों में वहां बारी-बारी से शिल्पियों को भाग लेने का मौका भी मिलता है अच्छा लक्ष्मी जी जुश्शनाय तो हमारे देश में कोई नहीं वीशे नहीं है हर सरकार कुछे देखे सरकारों की योजनाए और आज जब डबल इंजिन की सरकार है तो तो पर नजर आता है देखे सर पहले तो हम खुद किसान हैं मैं किसान हूँ और लाब भी लिया हूँ ग्राम पंचाय से सौच सौचाले का आपके प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी का लाब ले रहा हूँ ओडी ओपी का लाब ले रहा हूँ तो पहले की जो सरकार थी मुझे कोई योजना का पता ही नहीं चलता था आज जो योजना हैं फेपर में पढ़कर के अधिकारियों के द्वारा पता चल जाता है कि कौन कौन सी नई योजना है कौन पुरानी लागू हो रही है क्या हमें करन के में गार्नेंटी वाली गाड़ी आई तो कैसा स्वागत हुआ मुझे आपका और आपके इलागे का कुछ बता सकते हैं कारकम कैसा होता है क्या कुछ है वो रभी किशन के सामने देख करके मत बोलिए आपकी जो गारी जहां आजाती है उड़को उड़को बुरा लगे तो बुरा लगे अगर पहुंच जाए तो लोगों की ताथा लग जाती है आपकी आपकी सिर्फ जुबान से बात सुनने के लिए और तो और हो गई योजनाकी तो अलग बात है आपकी जो जुबान से निकलती है वो भासा अम्रित मारी उसको सुनने के लिए लोगों की लाइन लग जाती है अजया लश्मी जी आपका टेद्राकोटा इतना बड़ा काम है इतना बड़ा क्लस्टर बना दिया है वन डिस्टिक वन प्रोड़क को लिए आप लीड कर रहे हैं हिंदुस्तान में कहां कहां आपकी चीजे बिक्ति है ज्यादा जी सर मैं बता रहा हूं हमारे देश के सारे महनगरों में हैदराबाद, बैंगलोर, लखनों, दिल्ली, महराष्टरा, गुजरात, तमिन नाड़, ये सारे सहरों में हमारे वहां से ट्रक का ट्रक मल जाता है ऐसा नहीं कि एक-दो मल नहीं, जो खरदार बाहर से आते हैं, वो हमारे वर्ट सेट पर हमारे समू के वर्ट सेट पर ही फूल ट्रक को लोडिंग कराते हैं और भुकतान करके अपने गर्तब को चले जाते हैं आचा आपके हां नई-नई डिजाइन बनाने लिए कोई काम होता है, क्या नई-ने टूल, नई-डिजाइन, ऐसा कुछ होता है क्या सर अभी तक तो हम मसेंदि का काम नहीं करते हैं हमारा टोटल हैंडवर्ग है हम हस सिल्फ का ही काम करते हैं हमारे हाथ में जो हूनर है वो समझेए सर आपके सामने बढ़ाई नहीं है कंप्यूटर है मैं अभी यह कि यह मूजिक मैन आपको दिखा रहे हैं जो इतनी बड़िया चीज है ये इनसान तो कॉंप्यूटर से करोडों गुना बड़ी ताकत होती है जी जी सर अब यह जो आप जी समाच से हैं जी यह विश्वकर्मा योजना का पता चला है आपके गाउं में जी सर जी जी विश्वकर्मा योजना भी मुझे पता है क्या योजना का पता चला आपको बताएंगे विश्वकर्मा योजना में ये बड़ाई गिरी है और लोहार गिरी है राजगीर है ये सारे लोगों को उसमें फाइदा मिलता है टूल की और जार वगएरा सब दिये जाते हैं देखिए उसमें सबसे बड़ी बात जो है वो आद क्योंकि नई डिजाइन बने नई वेराइटी बने और बदलती हुई दुनिया इन चीजों को स्विकार करें इसके लिए हम बल दे रहे और आप जैसे लोग जितने सामर्थवान होंगे ससक्त होंगे उतना लाब ज्यादा होने वाला ये पीएम विश्वकर्मा योजना सद से जो लोग इस काम में माहिर है जिनके दिल दिमाग में आख बंद होगी तो भी काम कर देते हैं अगर उनको थोड़ा आधुनिक चीज़े मिल जाएं तो हम दुनिया में च्छा सकते हैं इसलिए पीएम विश्वकर्मा है तो आप अपने समाज के लोगों को जुरू आता हूं आपके सामें मेरे दो बेटियां दो बेटे हैं और चार भाईयों में मैं सबसे छोटा हूं जीवन यापन तो मेरा बहुत गरीबी में बीता है असी में मैंने ग्रामिल्ट बैंक की नोकरी जोइन किया और च्छी असी में मेरा आर्ट एंड क्राप्ट की वज़े से क्राप्ट काउंसिल आफ इंडिया की तरफ से एसी अरिजिनल वार्ट साप ढाका में मेरा चैन हुआ जाने का और मैं वहाँ जा करके अपने इसकला का सजीव प्रदर्शन किया और वहाँ की मैं प्रधान मंत्री और उच्छा युक्तों द्वारा मुझे ससमानित किया गया 88 में मैं बैंक से रिजायन दे दिया और 90 में मैं एक संस्था का पंजी करन करा रहा जो 1860 एक्ट चीट फंट सोसाइटी के अंतरगत लच्छमी टेरा कोटा मुर्तिकला केंद्र की अस्थपनाई जा और उसके थुरू मैं ग्राम विकास अभिकरण गोरगपूर से चार बार महिने महिने भर की टेरा कोटा में बच्छों को दिया जिसमें 40 बच्छों को मैंने प्रसिच्छित दिया उसके बाद 1993 में मैं गडेश भगवान की रत पर अपने द्वारा बनाई गई गडेश भगवान की रत की प्रतिमा पर प्रादेशिक पुरुस्कार प्राप्त किया फिर मैं तीरानवे, चौरानवे, पंचानवे में मैंने ऐसा गैप हो गया दो हजार में मैं इस समू का गठन किया जिसकी मैं आपके सामने बढ़न किया हूँ उस समू में 12-12 को जोइंट किया और उस समू बैंक से हमको पहली किस्त 2 लाग की मिली जो हम 6 महिने में पूर्ति कर दिये और उसके बाद 12 लाख रुपे मिली जिसमें 50 परसेंट सक्सिटी और उसको तीन साल में हमने आदा कर दिया उसके बाद 2004, 2008, 12 और 16 में आपके भारत सरकार से विकास आयुक्त हस सिल्फ भारत सरकार द्वारा मुझे चार योजनाओं में कौसल विकास, मास्टर प्राप्ट में, गुरुसिस परंपरा के अंतरगत, चार स्टेज में मुझे प्रसिछन केंद चलाने की अनमती में लिए ससुट और वो मैं बारी-बारी से चलाया, जिसमें 60 बच्चों को फ्रसिछित किया। उसके बाद मैं अपने दोनों बच्चों को ग्रेजुएशन कराने के बाद देहरादून में बड़े बच्चे को संजय कुमार को तुलास इंटरनेशनल इसकूल देहरादून में प्ले मॉडल में टीचर पत्पर करवाया और दूसरे बेटे छोटे अजय कुमार को देहरादून सिरी राम सेंटेनियल इसकूल क्ले मॉडलिंग टीचर पत्पर मैंने करवाया और उसके बाद दो हजार फिर दो हजार तेरह में मुझे फिर मा सरसती की प्रतिमा पर दुबारा मुझे प्रादेशिक पुरुस्कार प्राप्त हुआ लक्ष्मी जी जी सबसे पहले तो मैं आपके माता-पिताज को प्रणाम करता हूं जिन्होंने आपका नाम लक्ष्मी जी रखा लक्ष प्राप्त करने के सारे रास्ते बालू है आप से बात करके बहुत अच्छा लगा हमारी सरकार वोकल पर लोकल पर काफी जोड दे रही है आपको तो पता ही है कि ओडी योपी वन डिस्टिक वन प्रोडक की योजना पुरे देश में यूपी की प्रेणा से चल रही है ये भी संतोष की बात है कि आपके जैसे अनेक लोग वोकल पर लोकल के विचार को आगे बढ़ा रहे हैं